हलो एवरीवान, वेलकम टू ग्लोबल ओनलाइन, दिस अंकिता सूद आज की इस वीडियो में बहुत ही जादा इंपोर्टेंट इंफोर्मेशन में आप सभी के साथ शेयर करना चाहती हूँ यह इंफोर्मेशन है रिलेटी टू करेक्शन विंडो तो आप सभी को पता होगा कि यूजसिनेट एक्जाम के जो अप्लिकेशन फॉर्म का प्रॉसेस है उसकी आज लास्ट डेट है 20th में है आज इसकी लास्ट डेट है और कल से यानि कि 21st से लेकरके 23rd तक करेक्शन विंडो ओपन होने वाली है तो अब बहुत से स्टुडेंट्स के माइन में ये क्वेरीज थी बहुत से स्टुडेंट्स ने हमें भी ये पूछा था कि करेक्शन विंडो क्या होता है और क्या इसको हम यूज क्यों करते हैं ठीके तो मैं आप लोगों को एक लाइन में इसका मतलब बताना चाहती हूँ कि करेक्शन विंडो एक इतना इंपॉर्टेंट पार्ट होता है अप्लिकेशन प्रॉसेस में कि इसकी हेल्प से हम लोग अपने फॉर्म को रिजेक्ट होने से भी बचा सकते हैं तो ये स्टुडेंट्स अगर आपको लगता है कि जब आपने अप्लिकेशन फॉर्म फिल किया था उसमें कोई गलती हो गई है उसको आप करेक्ट करना चाहते हो या फिर आपने जो फोटो अपलोड की है आप उसको चेंज करना चाहते हो या फिर लास मोमेंट पे आपको तो वो भी कर सकते हो इस करेक्शन विंडो की हेल्ट से ठीके इस वीडियो में मैं आप लोगों को स्टेप बाइ स्टेप पूरा प्रॉसस बताने वाली हूँ कि किस तरह से आप लोग ऑफीशल वेबसाइट पे जा करके इस करेक्शन विंडो को यूज करके अपनी चीजे अपनी जो information है उसको change कर सकते हो इस वीडियो का आप लोग अच्छे से जरूर देखेगा ठीक है यहाँ पे यह पूरा schedule है आप सभी को पता होगा कि 20th में जो है यह last date है submission की application form भी and free submission की भी last date है जो correction की आज हम लोग बात करने वाले हैं यह correction window 21st से लेकर के 23rd तक open हो आप सभी को पता है कि हमें दो paper देने होते है paper 1 and paper 2 paper 2 होता है subject centric paper 1 होता है common paper जो की बहुत ही जादा scoring paper होता है maximum jrf folders जो होते न यह paper 1 में अच्छा score करके jrf लेते हैं ठीक है so paper 1 का complete course हम आपको देते हैं so इसमें हम आपको provide कर आते हैं full syllabus video lectures इन lectures में हर एक चीज को हम real life examples के स math and short tricks के साथ आपको बताते हैं ताकि आप लोग exam तक नहीं भूलो and आप लोग exam के time पर भी चीजों को recall easily कर सको साथ हम आपको देते हैं full syllabus updated notes यह guaranteed notes हैं यह हम आपको pdf format में देंगे and इन दोनों के combination से जो हमारे youtube पर lectures होते हैं आप उनको भी access कर सकते हो so youtube पर सुभा 7 बजे Hindi plus English में हमारा paper one के live lectures होते हैं बिलकुल free and रात को 9 बजे pure English में paper one के free live lectures होते हैं आप लोग इनको जरूर access कीजेगा हमारे channel पर ठीक है साथ हम आपको देते हैं maha marathon most expected mcqs इसमें से बहुत questions as it is पूछे जाते हैं यह most expected questions है previous year questions and 60 plus mock test इस course के साथ students में आपको guarantee देती हूँ कि आने वाले सिरफ 30 days में भी आप लोग अपना exam qualify करके अपना jrf का dream पूरा कर सकते हो so यह paper one की validity रहेगी one year so आज offer चल रहा है students क्योंकि आज registration का last day है so आज हम आपको offer दे रहे हैं कि अगर आप आज रात को 12 बज़े से पहले यह subscription लेते हो तो आपको सिरफ और सिरफ 3000 पे करना होगा and आज रात को 12 बज़े के बाद आपको इस course के लिए 3500 पे करना होगा तो यह बहुत अच्छी opportunity हम आपके लिए लेकर आए हैं जल्दी से इस course को access कर लीजिए screen पर दिएगे number पर whatsapp के through contact कीजिए and इस course को आप लोग access कर सकते हो तो अब यहाँ पर देखते हैं UGC ने एक news article के through यह चीज़ हम तक पहुँचाई है कि application correction 21 में से start होने वाला है तो कैसे इसको access करना है इसमें बोला है the candidates are able to use this facility during the stipulated time frame to add it change the application form already submitted by them तो जो already हम लोग ने application form को submit किया है उसे में हम changes कर सकते हैं तो यह सब के लिए नहीं है अगर आपको लगता है कि changes करने की जरूरत है तभी आप लोग इस पे चाहिएगा otherwise इसकी कोई जरूरत नहीं होती है ठीक है तो इसमें कैसे changes करने है यह भी बहुत important है so इसके लिए इससे पहले students में आपको बताना चाहती हूँ कि अब time क्योंकि हमारे पास बहुत कम है इस समय पे हम यह नहीं सोच सकते कि हम खुद से notes prepare करेंगे खुद से previous year questions यहाँ वहाँ से ढूंड के solve करेंगे यह समय अब जा चुका है so इस time पर हमें चाहिए कि हमारे पास complete guaranteed notes हो previous year questions हो, most expected questions solved हो ताकि हम उससे सिरफ पढ़ सके so you just in it paper 2 का complete study material हम आपको देते हैं total 16 subjects की list आप यहाँ पे देख सकते हो so जो भी आप लोगों का paper 2 है आप लोग उसको यहाँ पे देख करके screen पर दीगे number पर whatsapp के through contact कर सकते हो यह बहुत fast process है जैसे ही आप हमसे contact करोगे whatsapp के through within 15 minutes आप लोगों को यह study material मिल जाएगा इसमें हम आपको देते हैं full syllabus notes and most expected MCQs यह आपकी final 30 days preparation में बहुत help करेंगे ठीके तो आप लोग अगर इस exam के साथ साथ सोच रहे हो कि next UGCnet भी देना है तो भी आप इस course को access कर सकते हो इसकी कोई validity नहीं है एक पार इसके लिए pay करो and lifetime आप इसको use कर सकते हो so इस complete study material की fee अगर आप आप आज 12 बज़े से पहले subscription लेते हो तो 1000 होगी कल से इसकी fee बढने वाली है that is 1500 rupees ठीक है so इसको आप लोग app के through भी access कर सकते हो यह हमारा app है global online play store पर जाकर free में से आपको download करो and then home section पे आप लोगों को क्या करना है directly यहाँ से course select करना है NTA UGCnet and then आप यहाँ पे अपना कोई भी paper 2 या paper 1 को select कर सकते हो so अब मैं आप लोगों को बताती हूँ को steps जिसकी help से आप लोग correction window को easily access कर सकते हो तो सबसे पहले students आप लोगों को UGCnet की official website पे जाना होगा उसके बाद वहाँ पे सामने आप लोगों को एक option मिलेगा जिसमें लिखा होगा application form correction ठीक है या फिर लिखा हो सकता है application form correction June 2022 ठीक है next देखना है आप लोगों को अपनी login details डाननी है so login details में यहाँ पे आप लोगों से आपका application number पूछा जाएगा application number क्या होता है यह आप लोगों को आपका जो आपने पहले form फिल किया था उस time पे वहाँ पे top पे नजर आएगा I hope आप लोगों ने instructions सुनी होगी and उस चीज़ को save करके रखा होगा application form के साथ साथ आप लोगों को application number के साथ साथ आपको आपको पासवर्ड एंटर करना होगा the candidates are required to enter their respective application number password and security pin security pin वहीं पे आपको नजर आएगा वही as it is आपको copy करना है and मैं आप लोगों को बता दूँ कि अगर by chance आप लोगों को अपना application number नहीं याद है तो उसको कैसे access करना है कैसे retrieve करना है अगर ऐसी किसी problem में आप लोग फस्ते हो तो आप हमें comment करके बताएए मैं उस पे एक separate live video आप लोगों के लिए लेकर आऊँगी इसके साथ ही अगर आप लोग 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 इन कर लेते हो तो वहाँ पे आप लोगों को desired changes करने का पूरा process मिलेगा जैसे कि options होंगे कि images में change करना है signature में change करना है जिसमें चीज में change करना चाहते हो directly आप लोग वहाँ से कर सकते हो और मैं आप लोगों को students बता दूँ कि अगर आप लोग अपना center change करना चाहते हो तो उससे पहले एक center की list पूरी देख लीजिए मैं एक video में पूरे centers की list बताईए state wise आप उस video को भी refer कर सकते हो और अगर आप लोग अपनी image या फिर अपना signature change करना चाहते हो यह एक बार open होती है एक person के लिए बार बार नहीं हो पाती तो इसलिए जो भी चीज़ें आप changes करना चाहते हो उनको पहले ready रखिएगा आपने सामने ठीक है after making the changes candidates are required to check the changes made carefully to avoid any error तो यहाँ पर यही बोला गया है कि अच्छे से एक बार check कर लीजेगा cross check कर लीजेगा हर एक चीज को उसके बाद आप लोग उसको print करके भी रख सकते हो मेरा suggestion यही है कि आप लोग चीज़ों को save कीजिए and then आप लोग उसको download करके अपने laptop अपने computer किसी में भी रख सकते हो या फिर आप print out करवाना चाहो तो print out भी कर सकते हो further reference के लिए ताकि आप लोग अपना application number और यह चीज़ों को याद रख सको ठीके examination time पे इस application form की जरूरत नहीं होती है महाँ पे जरफ आपको admit card की जरूरत परती है ठीके so students I hope यह video आप लोगों के लिए helpful रही है और जो भी information में देना चाहती थी वो आप लोग अच्छे से समझ चुके हो ठीके किसी भी तरह की query के लिए आप comment करके हमें बता सकते हो हमारी team definitely आपके help करेगी so thank you so much and I wish you all the very best